अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एनिमेशन ऐड करेंगे। तो एनिमेशन के लिए बहुत से ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि आप नॉर्मल सीएसएस में भी एनिमेशन परफॉर्म कर सकते हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, यहाँ पर थर्ड पार्टी लाइब्रेरी का यूज़ करेंगे। इसके लिए बहुत सारे लाइब्रेरीज अवेलेबल है। आप अगर गूगल पे भी सर्च करेंगे तो बहुत से पैकेजेस आपको देखने मिल जाएंगे। जैसे कि मोस्ट कॉमन है फ्रेमर मोशन, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। फिर उसके बाद में जी सैप भी है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद में फिर ए ओ एस है, वो भी काफ़ी पॉपुलर है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक छोटी सी लाइब्रेरी यूज़ करेंगे, रिएक्ट रिवील। पहले मैं आपको सर्च करके बता देता हूँ, आप इसको N P M J S पे भी सर्च कर सकते हैं। पहले शुरू N P M J S पे विजिट करिए, यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं रिएक्ट रिवील, इतना लिख के आपको सर्च करना है और ये है रिवील। फर्स्ट लिंक आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ से आप इसका ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हैं। जैसे कि मैं इसका होम पेज आपको बताता हूँ, ओपन इन न्यू टैब, और यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको एनिमेशन इफेक्ट्स देखने मिल जाते हैं। देख सकते हैं आप, कुछ इस तरीके से आप मल्टीपल एनिमेशन इफेक्ट्स यहाँ पर बना सकते हैं। तो काफ़ी सारे इसमें हमको मिल जाते हैं और काफ़ी लाइट वेट है ये लाइब्रेरी, तो डायरेक्टली भी हम यूज़ कर सकते हैं। पोर्टफोलियो का छोटा सा प्रोजेक्ट है तो इसके लिए ये परफेक्ट है, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ में एक ए ओ एस पे आता है, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ ए ओ एस एनिमेशन। तो देखिए यहाँ पर इसका ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगा ए ओ एस, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसके ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन आपको मिल जाएगा, या फिर डायरेक्ट एनिमेशन इसमें देख सकते हैं आप। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो कुछ फेड इफेक्ट है इस तरीके से, काफ़ी सारे फेड्स में हमारे पास इफेक्ट है, फिर फ्लिप है। तो मोस्ट कॉमन देखिए यहाँ पर भी वही चीज़ है, जैसे कि इसके एग्जाम्पल में मैं बताऊंगा। तो यहाँ पर भी सारे ऑप्शंस हमको मिल रहा है, flip, rotate, zoom, bounce, slide. तो जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए एग्जाम्पल भी आपको देखने मिलेगा एक्चुअल में ये कर क्या रहा है। ए ओ एस भी सेम है, दोनों लाइट वेट है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर अगर आपको फ्रेमर मोशन यूज करना है, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ फ्रेमर मोशन, ये भी काफी पॉपुलर है, मगर ये थोड़ा सा एडवांस है। इसमें बहुत से इफेक्ट आपको देखने मिलेंगे, एनिमेशन ऐड कर सकते हैं, गेस्चर्स ऐड कर सकते हैं, काफी ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। जैसे इस पर अगर आप क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, सो इसका कोड कुछ इस तरीके से होता है, कॉम्प्लेक्स इतना नहीं है लेकिन ये थोड़ा सा एडवांस लेवल हो जाता है। इसमें आपको काफ़ी सारे कॉन्फ़िगरेशन भी करना पड़ता है। तो ये भी एक काफ़ी पॉपुलर लाइब्रेरी है जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें भी बहुत से ऑप्शंस आपको देखने मिल जाते हैं। सो मेक श्योर अगर आपको इसका यूज़ करना है तो आप कर सकते हैं। फर्दर आप इसमें बहुत ज़्यादा इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। हम यहाँ पर सिर्फ पोर्टफोलियो के लिए देख रहे हैं तो रिएक्ट रिवील इनफ है, इतने सारे इफेक्ट्स काफ़ी होते हैं। स्पेशल भी आपको मिल जाएंगे जैसे कि flash, handshake, jello, pulse, rubber band, तो बहुत सारे एडवांस में भी है। देखिए टू डू ऐप इसकी मदद से आप बना सकते हैं। कुछ इस तरीके से आपको जो है क्लोजिंग इफेक्ट भी देखने मिलता है। तो इतना एडवांस भी हमको नहीं देखना है, हम यहाँ पर कॉमन का यूज़ कर सकते हैं या फिर स्पेशल वन का भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉलेशन का कमांड आपको कॉपी करना है, कॉपी, चलते विजुअल स्टूडियो कोड में टर्मिनल ओपन कर लेंगे और क्लाइंट डायरेक्टरी के अंदर स्विच हो जाएंगे। तो आप लिखेंगे सी डी क्लाइंट।
इसके अंदर आपको इसको पेस्ट कर देना है, इतना लिख के एंटर प्रेस करिए। तो ये लाइब्रेरी यानी ये पैकेज आपके रिएक्ट के एप्लीकेशन में डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पर कुछ एरर है, देख सकते हैं आप, unable to resolve dependency tree. Okay, तो ये कंपेटेबिलिटी का इसमें इशू है। मैं इसको फोर्सफुली जो है इंस्टॉल करके देख लेता हूँ, डैश डैश फोर्स, फोर्सफुली हम यहाँ पर इसको इंस्टॉल करके ट्राई कर लेते हैं, ये इंस्टॉल होता है या नहीं। तो देखिए फोर्सफुली ये इंस्टॉल हो रहा है। अब देखते हैं ये काम करता है या नहीं। इसको क्लोज कर देता हूँ मैं और इसको हम क्या करेंगे, होम वाले सेक्शन में या फिर मेन्यू के सेक्शन में मैं एक बार ट्राई कर लेता हूँ। तो ये रहा मेन्यू। मेन्यू के अंदर हमारे पास देखिए इमेज है ना, सो इमेज को मैं पहले शुरू जो इफेक्ट ऐड करके देखता हूँ। तो इफेक्ट कैसे ऐड करेंगे इसका डॉक्यूमेंटेशन देख लेंगे हम। ये रहा इसका डॉक्यूमेंटेशन। इमेज के लिए हम क्या कर सकते हैं, कॉमन में देखिए जूम इफेक्ट ऐड कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो जूम के लिए आपको सबसे पहले जूम को इंपोर्ट करना पड़ता है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इस इंपोर्ट स्टेटमेंट को आप कॉपी करिए। कॉपी करने के बाद इसको हम सीएसएस के नीचे पेस्ट कर देते हैं जूम, और इसको कस्टम एचटीएमएल एलिमेंट की तरह आपको ट्रीट करना है। तो इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ पर ऐड कर देता हूँ। यहाँ पर हम लिखेंगे जूम, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग। उसके बाद में हम क्या करेंगे, यहाँ से जितना भी कंटेंट है इसको कट करके जूम के अंदर पेस्ट कर देंगे। सेव चेक कर लेते हैं एक बार, चलते हैं वापस एप्लीकेशन में। ये रही हमारी एप्लीकेशन। तो देखिए जूम इफेक्ट हमको देखने मिल रहा है। मैं एक बार रिफ्रेश कर लेता हूँ इसको। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारा इमेज पॉपअप होके आ रहा है, यानी जूम इफेक्ट हमको देखने मिल रहा है। उसी तरीके से ये मेन्यू पे भी हम अप्लाई कर सकते हैं। सो मेन्यू के लिए हम क्या करेंगे, फेड में देख लेते हैं, फेड लेफ्ट, देखिए ये ठीक है, यही वाला हम यूज कर लेंगे। सो आपको क्या करना है, फेड को भी जो है कॉपी करना है, यानी इंपोर्ट स्टेटमेंट इसका कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद नीचे इसको पेस्ट कर देंगे इसके बाद में, और फिर क्या करेंगे, यहाँ पर इस नेव आइटम्स के अंदर या फिर इसके बाहर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ फेड का ओपनिंग और क्लोजिंग टैग बना लेंगे और इसको यहाँ से कट करके नीचे पेस्ट कर देता हूँ मैं। पेस्ट कहाँ पर करेंगे, जहाँ पर ये डिव खत्म हो रहा है। सो ये डिव हो रहा है यहाँ पर खत्म। सो इसके बाद में पेस्ट कर देता हूँ और लास्ट में हम क्या करेंगे, इसके अंदर इफेक्ट ऐड कर देंगे। सो यहाँ पे मैं लेफ्ट का यूज कर लेता हूँ। सेव चेक कर लेते हैं एक बार, चलते वापस ब्राउजर में। तो देखिए, तो जैसे रिफ्रेश करूंगा तो देखिए कुछ इस तरीके से हमको इफेक्ट देखने मिलेगा। अब आप इसको अपने हिसाब से भी कर सकते हैं, इसमें काफ़ी सारे इफेक्ट्स आपको मिल जाएंगे, राइट, टॉप, बॉटम, तो ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। आप इसको वन बाय वन भी चेकआउट कर सकते हैं। जैसे कि मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जो है ना फेड इफेक्ट हम होम में भी ऐड करके देख लेंगे। होम में हमारे पास एच वन है और फिर बटन्स है, तो यहाँ पर हम इसको राइट और यहाँ पे इसको बॉटम का इफेक्ट दे सकते हैं। तो होम पेज मैं ओपन कर लेता हूँ। ये रहा हमारा होम पेज और इसके अंदर हमारे पास है देखिए कंटेंट का कंटेनर और नीचे बटन भी है ना। सो इस एच टू से पहले मैं क्या करता हूँ, फेड इफेक्ट ऐड कर देता हूँ। पहले इंपोर्ट स्टेटमेंट कॉपी करके इधर पेस्ट कर देंगे। इंपोर्ट स्टेटमेंट को कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद हम इसके अंदर इसको पेस्ट कर देंगे और इस फेड का हम यूज कर सकते हैं। एच टू से पहले यहाँ पर इसको ऐड कर देंगे फेड, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग इसको जो है नीचे ऐड कर देंगे हम, यहाँ से कट करके एच वन यहाँ पर कंप्लीट हो रहा है, इसके बाद तक हम ऐड कर देंगे सेव और इसके अंदर जो है राइट का इफेक्ट मैं ऐड कर देता हूँ राइट।
सेम उसके बाद में हम क्या करेंगे, जो बटन्स का इफेक्ट है ना उसमें भी जो है फेड का यूज कर लेंगे। तो आप लिखेंगे फेड, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग। उसके बाद में बटन जहां पर खत्म हो रहा है, ये डिव जहां पर खत्म हो रहा है ना, उसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको क्लोज कर देंगे। तो इस डिव के बाद में पेस्ट, सेव कर लेते हैं इसको और यहाँ पर इसको कर देंगे बॉटम से। सो आप आगे लिखेंगे बॉटम, सेव, चेक कर लेते हैं एक बार। चलते वापस ब्राउजर में, ये रही हमारी एप्लीकेशन। तो देखिए कुछ इस तरीके से इफेक्ट हमको देखने मिलेगा। रिफ्रेश कर लेते हैं इसको एक बार। तो देखिए कुछ इस तरीके से इफेक्ट हमारे पास नजर आ रहा है और इसमें काफी सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि स्पेशल वाला एक ट्राई कर देंगे, जंप वाला देखिए है ना, तो इस जंप वाले को हम अबाउट में ऐड कर देंगे। कॉपी कर लेते हैं इसको, कॉपी, और अबाउट पेज को मैं ओपन कर लेता हूँ। अबाउट पहले शुरू ऊपर इंपोर्ट कर देंगे इसको, पेस्ट, और पूरे के पूरे कंटेनर को भी आप कर सकते हैं। तो इसमें मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर डायरेक्टली लिख लेता हूँ जंप, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग, और एक बार देख लेते हैं इसके अंदर एडिशनल एट्रीब्यूट है। इसमें एक स्पाई है, तो स्पाई में काउंटर है, अच्छा स्पाई की जरूरत नहीं है, नॉर्मल जंप भी इनफ है। तो यहाँ से इसको कट कर देंगे, कट करने के बाद लास्ट में इसको ऐड कर देंगे, पेस्ट, सेव कर लेते हैं इसको। चलते वापस एप्लीकेशन में, ये रही एप्लीकेशन, और मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ इसको एक बार। तो देखिए कुछ इस तरीके से जंप होगा। उसके बाद में हमारे पास एजुकेशन डिटेल्स, उसमें ऑलरेडी एनिमेशन है, उसमें हमको ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पर टेक्नोलॉजी स्टैक है, उसमें आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि फ्लैश भी आप ऐड कर सकते हैं, या फिर हैंडशेक क्या है देख लेते हैं। हैंडशेक में कोई इतना खास इफेक्ट नहीं है। पल्स में, पल्स में पॉपअप है और रबर बैंड ठीक ठाक लग रहा है। सो रबर बैंड हम क्या कर लेंगे, इसको जो है ना इसके टेक्नोलॉजी के हेडिंग पे ऐड कर देंगे। सो यहाँ से मैं रबर बैंड कॉपी कर लेता हूँ और टेक्स्ट टैग पेज को हम ओपन कर लेंगे। टेक्स्ट टैग ऊपर इंपोर्ट कर देंगे पहले शुरू इसको इंपोर्ट, और जो भी हेडिंग है ना तो इस डिव के अंदर हमारे पास हेडिंग है, इस एच टू से पहले हम इसको ऐड कर देंगे। यहाँ पे आप लिखेंगे रबर बैंड, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग, इसको यहाँ से कट कर देंगे। कट करने के बाद पी के बाद में मैं इसको ऐड कर देता हूँ, पेस्ट, सेव कर लेते हैं इसको, देख लेंगे एक बार। चलते वापस ब्राउजर में, फिर रही हमारी एप्लीकेशन। तो देखिए कुछ इस तरीके से इफेक्ट देखने मिलेगा। रिफ्रेश करके बता देता हूँ, ये रहा इफेक्ट। तो कुछ इस तरीके से इफेक्ट है। मैं फिर से ऊपर जाता हूँ और इसको देख लेंगे हम एक बार। अब जैसे नीचे स्क्रॉल करूंगा ना तो इफेक्ट्स हमको देखना स्टार्ट हो जाएंगे। देख सकते हैं टेक्नोलॉजी, और यहाँ पर जितने भी हमारे पास कार्ड्स हैं उसमें भी आप इफेक्ट ऐड कर सकते हैं, जैसे कि शेकिन या फिर स्पिन भी कर सकते हैं, वॉबल भी कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे इफेक्ट्स है इसमें। तो बेसिक वाला मैं इसमें रख देता हूँ। I think इसके लिए फेड ही सही है। तो फेड के अंदर भी हम इसको डिस्प्ले करा सकते हैं। फेड लेफ्ट कर देंगे इसको। तो यहाँ से मैं अगेन फेड को कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी। आप अपने हिसाब से भी इसको मॉडिफाई करिए और इसको इसके नीचे पेस्ट कर देंगे इंपोर्ट स्टेटमेंट को। उसके बाद में इसका यूज़ करना है तो मैप मेथड के अंदर है ना, तो इसके बाद में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ऐड कर देता हूँ फेड, ओपनिंग और क्लोजिंग टैग, और इसको हम कर देंगे राइट से या फिर लेफ्ट से कर देते हैं, लेफ्ट से।
और इस फेड को यहाँ से कट करेंगे। कट करने के बाद ये जो डिव एंड हो रहा है मैप मेथड के अंदर, इसके बाद में पेस्ट कर देंगे, सेव चेक कर लेते हैं एक बार, चलते वापस ब्राउज़र में। तो देखिए कुछ इस तरीके से आएगा। मैं रिफ्रेश करके बता देता हूँ। अब जैसे मैं नीचे नीचे जाऊँगा ना तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारे पास इफेक्ट हमको देखने मिलेगा। ठीक ठाक लग रहा है। नेक्स्ट हमारे पास है रिसेंट projects. तो projects के लिए हम कुछ ना कुछ और यूज़ कर लेंगे। फ्लिप भी आप यूज़ कर सकते हैं, फ्लिप भी ठीक है। सो फ्लिप को मैं कॉपी कर लेता हूँ या फिर स्पेशल में से एक ले लेंगे। और ये स्पिन वाला ठीक है। projects में हम क्या करेंगे, स्पिन को ऐड कर देंगे, कॉपी कर लेते हैं इसका इंपोर्ट स्टेटमेंट, कॉपी, और फिर project वाले पेज को ओपन कर लेंगे, प्रोजेक्ट जेएस यहाँ पर पेस्ट कर देंगे इसको, और जो भी हमारा मैप मेथड है उसके अंदर इसको ऐड कर देंगे। अच्छा मैप में नहीं है ना, डायरेक्ट डिव के अंदर है। तो यहाँ पे इसके बाद में स्पिन का यूज़ कर लेंगे, स्पिन ओपनिंग और क्लोजिंग टैग, और यहाँ से स्पिन को कट कर देंगे। और ये जो डिव एंड हो रहा है ना, जितने भी projects है उसके बाद में, तो आप वन बाय वन सभी में भी ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम इसके बाद में कर लेंगे, एक साथ पूरे के पूरे उसमें ये शो करेगा। और ये इसके नीचे है, पेस्ट सेव कर लेते हैं इसको, और कोई मिस्टेक अपने पास देख लेते हैं एक बार। वन डिव ये क्लोज हो रहा है, अच्छा क्लोज नहीं हुआ, इस डिव से पहले हमको ऐड करना है, दो डिव छोड़कर हमको ऐड करना है, ठीक है। सो इसको टॉप पे कर लेते हैं पहले शुरू, वन टू, ठीक है, सेव कर लेते हैं इसको। और यहाँ से एच में से ना हैश में रिमूव कर लेता हूँ, इसके बदले हम कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि व्यू कर लेता हूँ मैं फिलहाल के लिए, वरना वो हाईलाइट शो कर रहा था ना, तो अब वो हाईलाइट शो नहीं करेगा। और बाकी सब कुछ ठीक है, चलते हैं वापस ब्राउजर में। ये रही एप्लीकेशन, तो देखिए कुछ इस तरीके से स्पिन रहेगा और काफी क्रेजी एनिमेशन ये शो कर रहा है। तो आप अपने हिसाब से भी इसमें एनिमेशन ऐड करिए, मैं सिर्फ नॉर्मली ऐड कर रहा हूँ, आप इसमें प्ले करिए और देखिए आपके हिसाब से कौन सा इसमें सूट होता है। अब लास्ट में कॉन्टैक्ट, और कॉन्टैक्ट में आई डोंट थिंक कोई एनिमेशन ऐड करने की ज़रूरत है। लास्ट में हम क्या कर सकते हैं, ये जो मेड है ना, इस वाले फुटर पे हम ऐड कर सकते हैं। और उसके लिए हम क्या करेंगे, एक बार देख लेंगे और कोई है क्या इसमें, जैसे कि स्विंग है या फिर टडा। सो टडा वाले को हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे, कॉपी, और फुटर डायरेक्टली हमने लिखा था ना, तो हम ऐप डॉट जे एस में इसको इंपोर्ट कर देंगे, पेस्ट। और ये जो फुटर सेक्शन है इस डिव के बाद में या फिर इस डिव के अंदर भी कर सकते हैं। इसके बाद में मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ऐड कर देता हूँ टडा, ओपनिंग क्लोजिंग टैग, और इसको नीचे पेस्ट कर देंगे, सेव, चेक कर लेते हैं एक बार, चलते वापस ब्राउजर में। तो देखिए कुछ इस तरीके से शो करेगा। मैं एक बार आपको रिफ्रेश करके पूरी एप्लीकेशन बता देता हूँ। यहाँ से मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए कुछ इस तरीके से एनिमेशन देखने मिलेगा। जैसे जैसे स्क्रॉल करेंगे तो एनिमेशन इफेक्ट्स हमको देखने मिलेंगे, देख सकते हैं आप, कुछ इस तरीके से एनिमेशन इफेक्ट रहेगा। और यहाँ पर कार्ड्स भी काफ़ी जो है स्पिन हो रहा है, तो ठीक ठाक एनिमेशन है।
आप इसको कस्टमाइज करिए, देखिए कुछ इस तरीके से। तो परफेक्टली एक बेसिक एनिमेशन का सेटअप हमने हमारी एप्लीकेशन में कर लिया। आप अपने हिसाब से इसको मॉडिफाई करिए, मेक श्योर इतने सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है। सो आप जो है परफेक्ट जो भी आपके एप्लीकेशन के साथ में मैच होता है या फिर थोड़ा अट्रैक्टिव लगता है तो आप उसके हिसाब से इसमें चेंजेस करिए। काफ़ी सारे ऑप्शन मिलेंगे, left right top bottom, flip है, रोटेट है, जूम है, तो ये सारे ऑप्शन जो भी है आप कर सकते हैं। जैसे कि रोटेट में कॉपी कर लेता हूँ और इसको कॉन्टैक्ट पे ऐड कर देंगे, कॉपी, और कॉन्टैक्ट ही बचता है ना, तो कॉन्टैक्ट वाले में भी ऐड कर देता हूँ कॉन्टैक्ट जेएस, इसको इंपोर्ट कर देंगे पहले शुरू, पेस्ट, और जो कॉन्टैक्ट का फॉर्म है ना उसमें हम ऐड कर देंगे। सो इस डिव के बाद में ये जो कॉल एम डी सिक्स है इसमें ऐड कर देंगे रोटेट, ओपनिंग क्लोजिंग टैग, और इसको यहाँ से कट कर देता हूँ मैं पहले शुरू, कट, और ये जो डिव है ये जो एंड हो रहा है उसके बाद में इसको पेस्ट कर देंगे, पेस्ट, सेव, चेक कर लेते हैं एक बार। ये रहा एप्लीकेशन, तो देखिए रोटेट होके फॉर्म हमको देखने मिलेगा। रिफ्रेश कर लेता हूँ एक बार, तो देखिए रोटेट होके हमको यहाँ पर फॉर्म देखने मिल रहा है। और इस इमेज में भी आपको इफेक्ट ऐड करना है तो आप कर सकते हैं, काफी सारे ऑप्शंस है। लाइट स्पीड है ना, तो इसको भी एक बार टेस्ट कर लेंगे। यहाँ से इसको भी कॉपी कर लेंगे और टॉप पे इसको इंपोर्ट कर देंगे पहले शुरू, तो यहाँ पे पेस्ट, और इमेज हमारे पास स्टार्ट में है, देख सकते हैं आप, ये जो इमेज है उसको हम क्या करेंगे यहाँ पर ऐड कर देंगे, light speed, opening closing tag, इसके अंदर इमेज को रैप कर लेंगे, सेव, चेक करते हैं एक बार, चलते वापस ब्राउजर में, तो देखिए इमेज कुछ इस तरीके से हमारी एनिमेट होके हमको देखने मिलेंगी। रिफ्रेश, तो कुछ इस तरीके से ये एनिमेट हो रहा है। तो परफेक्टली एनिमेशन की फंक्शनैलिटी भी हमारे एप्लीकेशन में एनेबल हो चुकी है। अब नेक्स्ट हम क्या करेंगे, सर्वर पर काम करेंगे।